आप सभी प्रिय दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है इस नई वीडियो में। आज हम चर्चा करेंगे Reliance industries लिमिटेड के बारे में और इतनी बड़ी गिरावट क्यों आ रही है, सिर्फ इंट्राडे के लिए ही नहीं बल्कि लॉन्ग टर्म के लिए भी। क्या यहां पर करेक्शन आएगा स्टॉक में, पूरा विश्लेषण करेंगे। आपको शायद पता ही होगा Reliance industry is in a buying spree और उसने ऑलरेडी कुछ अपना private equity share holding already sell off कर दिया है। प्राइवेट इक्विटी शेयर होल्डर का मतलब होता है कि जो Reliance जियो का हिस्सा है और साथ ही साथ में जो Reliance रिटेल का हिस्सा है वो ऑलरेडी इसने सेल ऑफ कर दिया। उसकी डिटेल पूरी बताएंगे आपको यहां पर, आगे का क्या इंपैक्ट हो सकता है Reliance स्टॉक पर वो भी बताएंगे और हमारी क्या पोजीशन है और हमने क्या किया हुआ है अपने पेड कस्टमर के साथ में वो भी आपको विश्लेषण करेंगे ताकि आप अपनी समझबूझ से अकॉर्डिंगली आप अपना डिसीजन भी ले सकते हैं। इसका वैल्यूएशन करेंगे और देखेंगे कि क्या इसकी फेयर वैल्यू है, अगर गिर रहा है तो कहां तक गिर सकता है और आगे आपका क्या रणनीति होना चाहिए Reliance industries के लिए। बेशक Reliance industries इंडिया की सबसे बड़ी कंपनी है Stock market में लिस्टेड कंपनी होने के साथ में, तो अगर ये गिरेगी तो इंडेक्स को भी फर्क पड़ेगा, सेंसेक्स भी गिरेगा, साथ ही साथ में निफ्टी भी गिरेगी। तो ये आपको ध्यान रखने वाली बात है कि अकेला नहीं गिरेगा, ये सबको साथ में लेके गिरने वाला स्टॉक है। तो इसलिए थोड़ा सा सावधान होने की जरूरत है Reliance industries इन पर्टिकुलर और साथ ही साथ में Stock market इन जनरल। चलिए शुरुआत करते हैं, सबसे पहले समझेंगे इसके बारे में। तो अगर मार्केट कैप की दृष्टि से देखा जाए 100, अगर इसको बात की जाए तो 1363,000 करोड़ की कंपनी है। एक तरह से बोला जाए तो 1 मिलियन करोड़ की कंपनी है ये यहाँ पर, तो बहुत बड़ी कंपनी है। डिविडेंड देती है, यील्ड 0.31% के आसपास होता है और इंडस्ट्री पी के कंपैरिजन में देखें तो 43 है, जहां पर इंडस्ट्री का पी 40 के आसपास है, तो रीजनेबल रेंज में है अपने हिसाब से। दोस्तों वेल्थ क्रिएशन एक लॉन्ग टर्म प्रोसेस है और Reliance industries आपके लॉन्ग टर्म होल्डिंग में जरूर होना चाहिए, पर किस लेवल पर खरीदना है और कहां पर प्रॉफिट बुक करना है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। आपको 80% पोर्टफोलियो लॉन्ग टर्म के ट्रेडिंग में, लॉन्ग टर्म के इन्वेस्ट होना चाहिए और 20% से ट्रेडिंग कर सकते हैं। अगर आपको हमारी इंट्राडे की पेड सर्विस चाहिए जिसमें निफ्टी और बैंक निफ्टी के फ्यूचर एंड ऑप्शन की हम ट्रेडिंग करते हैं तो आप हमें मेल ड्रॉप कर सकते हैं, will be more than happy to help you. और अभी दिवाली डिस्काउंट चल रहा है, आपको एक हफ्ता एक्स्ट्रा बोनस फ्री में मिल रहा है 25% डिस्काउंट के रूप में। आप हमें मेल ड्रॉप कीजिए, सारी डिटेल आपको पैकेज के साथ मिल जाएंगी। अगर हम Reliance industry की बात करें तो आपको पता ही है अपना कैपेसिटी एक्सपेंड करने के लिए Alok इंडस्ट्रीज को इन्होंने खरीदा है और साथ ही साथ में फ्यूचर ग्रुप के साथ सिनर्जी बना रहे हैं। Reliance to acquire retail and wholesale business along with logistic and warehouse business at 24,000 crore from Future Group. तो ये बहुत अच्छी खबर है जिसके चलते हुए Reliance को प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ेगी और उनकी ग्रोइंग आगे ग्रोथ आगे बढ़ेगी। पर उसमें प्रॉब्लम यह है कि उन्होंने ऑलरेडी अपना काफी सारा स्टेक बेच दिया है, इसको चलते हुए करीब 40,000 करोड़ का स्टेक ऑलरेडी उन्होंने Reliance रिटेल का बेच चुके हैं। आपको जब भी पोर्टफोलियो मैनेजमेंट करना है तो अलग-अलग सेक्टर में स्टॉक डालने हैं और एलोकेशन करनी है 5%, 10%, 20% based on mid cap, large cap and small cap और पेनी स्टॉक रिस्पेक्टिवली। आपको कैश मैनेजमेंट करना चाहिए, अपनी कैश को कम से कम 20% पे रखिए ताकि वो ट्रेडिंग और कंटीजेंसी में काम आए। अब अगर इसके हम सितंबर का रिजल्ट देखें तो देखिए सितंबर का रिजल्ट के बेसिस पर इसने सेल्स जो दी है वो बढ़ाई है, ग्यारह one hundred sorry one hundred sixteen thousand crore की सेल्स हुई है, जहां पर कंपेयर टू 88,000 करोड़ की सेल्स के साथ में। पर प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ी नहीं है, घट गई है। 10,000 करोड़ की प्रॉफिटेबिलिटी रही है कंपेयर टू 13,000 करोड़ के। तो ये एक स्ट्रीट को अच्छा नहीं लगा। यहां पर एक्सपेंशन का प्रेशर बढ़ रहा है, एक्सपेंडिचर जो है 72 करोड़ की बजाय 103 करोड़ है इस क्वार्टर में, जो कि एक अच्छा साइन नहीं है यहां पर कंपनी का देखा जाए तो। अब क्यों गिर रहा है, टेक्निकली एक आपको रीजन समझाते हैं इसका। देखिएगा टेक्निकल रीजन क्यों गिर रहा है। तो देखिए अगर हम इसका लॉन्ग टर्म का चार्ट देखें तो ये वीकली चार्ट है। देखिए इसका हाई जो बना है 2371 का बना था, और यहां से अगर हम फिबोनाची आर्च निकालें जो इसने लो बनाया है तो इसका जो पहला रेजिस्टेंस बनेगा वो यहां पर बनेगा 2041, जो इसने क्रॉस किया था, अब वो सपोर्ट की तरह से काम करेगा, हो सकता है यहां पर गिरे। दूसरा जो की रेजिस्टेंस हो सकता है वो था ट्वेंटी टू थाउजेंड वन हंड्रेड, और जहां से इसने परफेक्टली वहां से एक डिप किया है इस हफ्ते में। तो आपको समझना है टेक्निकल पैरामीटर इतने इंपॉर्टेंट क्यों है फिबोनाची आर्च रिट्रेसमेंट की दृष्टि से। अब वहीं पे अगर देखें बुलिंजर बैंड ने लो लेवल से बाउंस किया, जो कि एक्सपेक्टेशन था यहां तक जाएगा और गया दो हज़ार टू थाउजेंड सेवेंटी सिक्स पर, यहां से फिर वो प्रेशर आया जो 2100 वाला, और देखिए एक ही दिन में कितनी तकड़ी गिरावट आई है और वॉल्यूम के साथ है ये। तो टेक्निकली ये यहां पर ओवरबोर्ड जोन में था। दूसरा रीजन इसका यह है टेक्निकली, देखिए अगर आप सुपर ट्रेंड को देखें तो सुपर ट्रेंड ने परफेक्ट जो लेवल है वहां तक गया और वहां से फिर प्रेशर बनाया। 2098 का एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बन रहा था सुपर ट्रेंड की तरफ से। अगर आप देखें जब से कोविड का लो बना था उसके बाद से इसने पहली बार सेल सिग्नल दिया है और यहां पर यहां तक जाने के बाद उसने फिर सेल ऑफ दिया है। तो लग रहा है मार्केट में थोड़ा सा नीचे की तरफ को प्रेशर रहेगा Reliance में, आप इस बात का ध्यान रखिएगा। अब यहीं पे अगर हम कुछ और इसमें स्टडीज ऐड करें तो देखिए मैकडी एक बहुत अच्छा पैरामीटर है जो आपको लॉन्ग टर्म की दृष्टि से बता सकता है कि आगे का क्या प्रक्रिया हो सकती है। तो मैकडी ने कुछ टाइम के लिए इसने डाइवर्जन करना दिखाना शुरू किया था, बट अभी जो आज की कैंडल बनी है उसके हिसाब से फिर गैप कम हो गया है और हो सकता है फिर से ये सेल सिग्नल जनरेट कर दे। अगर यहीं पे हम आरएसआई को देखें तो देखिए आरएसआई से आपको पता लग जाता है कि कहां पर ओवरबोर्ड जोन में आ गया है अगर स्टॉक आ गया है तो। तो देखेंगे अगर आरएसआई का लेवल, तो ये देखिए यहां पर आरएसआई ने आपको एक लेवल बनाया था, करीब करीब नीचे से आया था 20 के लेवल से, बहुत अच्छा जंप दिखाया 50 के आसपास और फिर नीचे गिर गया है। तो अभी लग रहा है कि नीचे की तरफ को कंटिन्यू प्रेशर रहेगा। तो टेक्निकली ये एक वीक स्पॉट में है ऐसा कह सकते हैं। दूसरा इसका रीजन वैल्यूएशन के बेसिस पर अगर आप वैल्यूएशन देखें तो क्या ये ओवरबॉट जोन में है, क्या ये ओवर वैल्यूड है अभी स्टॉक इस लेवल पर। हमारी टीम ने इसका फंडामेंटल एनालिसिस किया है, उसके बेसिस पर जो रिजल्ट आया आपको शेयर करेंगे। अंडर वैल्यू वो रेंज है जहां पर अगर ये स्टॉक कभी मिले तो उसको लपक कर खरीद लेना चाहिए आपको। इसका अंडर वैल्यू रेंज होगा बारह सौ रुपए के नीचे। फेयर वैल्यू रेंज है जहां पर स्टॉक दो क्वार्टर घूमेगा, इसका जो फेयर वैल्यू का रेंज है वो है तेरह सौ रुपए से सत्रह सौ रुपए का, और ओवर वैल्यू रेंज है जहां से स्टॉक नीचे गिरेगा और वो रेंज है उन्नीस सौ रुपए से चौबीस सौ रुपए का। और अभी देखिए उन्नीस सौ के आसपास गया था यहां पर स्टॉक, और फिर अभी भी ये ओवर वैल्यू रेंज में है, तो और थोड़ा सा करेक्शन हो सकता है हमारे हिसाब से, ये फेयर वैल्यू में आने की कोशिश करेगा। प्रमोटर होल्डिंग अगर देखी जाए तो प्रमोटर की 50% होल्डिंग है, एफआईआई ने शानदार 25% होल्डिंग मेंटेन की हुई है इसमें। Reliance ग्रुप के साथ में अच्छी सिनर्जी मिलेगी और Reliance जियो का जो डिस्ट्रीब्यूशन बनेगा वो दोनों के लिए बहुत अच्छा काम रहेगा आगे आने वाले समय में। Please consult financial before investing and trading. अब अगर कंक्लूजन की बात की जाए दोस्तों तो सिंपल बात है, आपके पोर्टफोलियो में Reliance industries होना चाहिए, पर आप इसको कहाँ खरीदेंगे? अभी अगर आपके पास स्टॉक है तो थोड़ा सा प्रॉफिट बुक कर लीजिए और इसको lower range of fair value में खरीद सकते हैं। हमारी उम्मीद है मार्केट में थोड़ा करेक्शन आएगा, ये वहां तक जाएगा और वहां पर फिर आपके लॉन्ग टर्म के लिए बहुत अच्छा ग्रोथ बनेगा। हमारा लॉन्ग टर्म का रिकमेंडेशन हम इसको बता रहे हैं, पूरा थम्स अप दीजिएगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगेगा। और इसका पांच हज़ार का टारगेट है आने वाले तीन सालों के लिए। ये बहुत अच्छी लॉन्ग टर्म की बेट है, बट अभी थोड़ा सा शायद प्रॉफिट बुकिंग बन रहा है यहाँ पर। अपना समय देने के लिए धन्यवाद। आपके लिए चार वीडियो प्रस्तुत है हमारे चैनल के चौदह सौ प्लस वीडियो में से, आपको जो अच्छा लगे आप देख सकते हैं। अगर कोई वीडियो पसंद नहीं आए कोई बात नहीं, आप हमें कमेंट में बताइए क्या वीडियो देखना चाहते हैं, हमारी टीम उसको लेकर वीडियो बनाने की कोशिश करेगी। जय हिंद, जय भारत, आपका दिन मंगलमय हो। Bye guys.